नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से buny brilliance में। मैं आपका साथी VIVEK SHARMA। <clears throat> तो आए हैं आपके साथ एक बार फिर से हम। आ, इस बार हम आपके लिए आ, लेकर आने वाले हैं advanced maths, advanced maths की क्लासेस। advanced maths जो है वो आपको मेरे द्वारा करवाया जाएगा। तो आज से हम advanced maths की क्लासेस शुरू करेंगे। advanced maths में जो आपके टॉपिक रहने वाले हैं पहले उनको डिस्कस करते हैं। आज कौन कौन से टॉपिक आपको करवाए जाएंगे। सबसे पहले आपका आता है trigonometric फंक्शन, <coughs> दूसरे नंबर पे मेंसुरेशन, तीसरे पे आएगा coordinate geometry, fourth height and angles, fifth आएगा एंगल्स एंड लाइंस, फिर आएगा आपका AP, algebra, circle, quadratic equation, linear equation of two variables, probability, matrix and 3D geometry and all other topics जो अभी हम यहाँ पे लिख नहीं पाए हैं वो भी आपके द्वारा, मेरे द्वारा आपको करवाए जाएंगे। तो आज हम जो सबसे पहले टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो रहेगा trigonometric. trigonometric से हम आज शुरुआत करने वाले हैं। तो आइए आज की शुरुआत करते हैं trigonometric फंक्शन से। trigonometry, trigonometric फंक्शन जो है सबसे पहले टॉपिक हमारा यही रहेगा trigonometry. तो पहले आपको पता होना चाहिए trigonometry होती क्या है। Trigonometry is a branch of maths. Trigonometry is a branch of mathematics which deals with the sides and the angle of triangles, which deals with the sides and angles of the triangles. Triangles, triangles के एंगल्स, जो भी हमारे पास एंगल्स होते हैं, एंगल्स और उसकी जो साइड्स होती हैं, साइड्स और एंगल्स, एंगल्स जो होते हैं, इनके बीच का जो रिलेशन है, इसके बारे में जो अध्ययन, अध्ययन होता है, ट्रायंगल्स के साइड्स और एंगल के बीच का जो रिलेशन, जो इनके बारे में जो अध्ययन होता है उसे trigonometry कहा जाता है। Trigonometry is a branch of mathematics which deals with the angles and sides of the triangles. तो trigonometry पढ़ने से पहले मैं आपको trigonometry जो है ये बिल्कुल ही बेस से कराऊंगा।
तो शुरुआत से ही, बेसिक से ही हम शुरुआत करेंगे इसकी trigonometry की। trigonometric फंक्शन जो है इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको trigonometric के फॉर्मूले सभी आने चाहिए। तो सबसे पहले हम इसके फॉर्मूले डिस्कस करेंगे, देन उसके बाद क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। trigonometric फंक्शन जो होता है ये बड़ा ही एक आसान सा टॉपिक है, अगर आपको बेसिक से इसकी जानकारी हो तो ये जिंदगी भर आपको नहीं भूलेगा। trigonometric फंक्शन जो है <clears throat> बड़ा ही एक आसान सा टॉपिक है, अगर इसको कोई बेसिक से, बेस से इसको पढ़े तो एक बड़ा ही एक आसान सा एक टॉपिक बन जाता है। लेकिन उससे पहले trigonometry में हमें सारे फॉर्मूले आने चाहिए, फॉर्मूले इसके डिस्कस होने चाहिए। तो <clears throat> आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले trigonometric में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे, पहले इसके जो पहले हम बात करते हैं trigonometric फंक्शन की कि हमारे पास कितने trigonometric फंक्शन होते हैं, कितने हमारे पास trigonometric फंक्शन होते हैं। There are six trigonometric function in mathematics, there are six trigonometric function in mathematics. सबसे पहले, और ये जो trigonometric फंक्शन है इनकी एक पोजीशन होती है, अगर आप उन पोजीशन में इनको लिखेंगे तो सारे के सारे जो फॉर्मूले हैं आपको याद करने में, आपको रिमेंबर करने में आसानी रहेगी। तो इसकी जो पोजीशन है पहले वो देख लें, उसी पोजीशन में काफी सारे फॉर्मूले इसके निकलते हैं। सबसे पहले आएगा <coughs> साइन थीटा, यहां पे आता है cos थीटा, यहां पे आएगा आपका टैन थीटा, यहां पे आएगा कॉसिकेंट थीटा, यहां पे आएगा secant theta, S E C secant theta, यहां पे आएगा आपका कॉट थीटा। ये जो थीटा है, थीटा की जगह आप एक्स वाई जेड कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थीटा इज एनी एंगल, यहां पे जो थीटा होता है ये एंगल होता है, theta is any angle, theta is any angle. ये ग्रीक, ग्रीक की जो एक अल्फाबेट है उसका एक ग्रीक लैंग्वेज का एक अल्फाबेट है जिसको हम थीटा कहते हैं, थीटा इसको कहा जाता है, थीटा इज एनी एंगल। तो there are six trigonometric function. यहां पे आएगा sine theta, cos theta, tan theta, cosecant theta, secant theta and then last cot theta. अगर ये trigonometric फंक्शन की जो पोजीशन है आपको याद हो जाए तो सारे जितने भी trigonometric फंक्शन के जो फॉर्मूले हैं इनको आपको याद करने में बड़ी ही आसानी रहेगी।
trigonometric फंक्शन में जो काफी सारे फॉर्मूलेज आते हैं इसमें, अगर trigonometric फंक्शन के आपको फॉर्मूले याद नहीं है तो इसके क्वेश्चन आप नहीं कर पाएंगे। तो trigonometric फंक्शन जो है इसके आपको पहले फॉर्मूले आने चाहिए, उससे पहले आपको ये पोजीशन याद करनी होगी कि सब पोजीशन जो सिक्स trigonometric फंक्शन है वो इस पोजीशन में आपको लिखने पड़ेंगे। साइन, कोस, टेन, कॉसिकेंट, इसके नीचे सीकेंट, इसके नीचे कॉट। तो आइए इसके सबसे पहले हम इसके फॉर्मूलों के बारे में जानते हैं। तो इसको पहले यहाँ पे साइड में लिख लेते हैं। यहाँ पे sine theta, cos theta, tan theta, cosecant theta, secant theta and cot theta. सबसे पहले हम पढ़ेंगे यहाँ पे 90 degrees identities, 90 degree identities, 90 degrees identities या फिर 90 डिग्रीज फॉर्मूलाज भी आप इसको कह सकते हैं। 90 डिग्रीज आइडेंटिटीज में जरा इस इस सिक्स सिक्स trigonometric फंक्शन पे आप ध्यान देंगे। 90 डिग्रीज जो आइडेंटिटीज है इसमें जो साइन का रिलेशन cos के साथ होता है और cos का रिलेशन साइन के साथ होता है। टेन का रिलेशन जो इसके नीचे है सीधा कॉट के साथ, एंड बाकी जो बच गए, और सॉरी टेन का रिलेशन कॉट के साथ, कॉट का रिलेशन सीधा इसके साथ, फिर कोसिकेंट का रिलेशन सीकेंट के साथ, सीकेंट का रिलेशन कोसिकेंट के साथ। ये आपको डायग्राम मैप्स आप बना सकते हो अपनी कॉपियों में, आपको 90 डिग्री फॉर्मूला याद करने में आसानी रहेगी। ये मैं जो trigonometric फंक्शन है बिल्कुल ही बेसिक से पढ़ा रहा हूं, जो टेंथ क्लास में पढ़ाया जाता है। टेंथ से लेकर प्लस टू तक जो भी लेवल है आपको पढ़ाया जाएगा, और हम बेसिक से आज शुरू शुरुआत कर रहे हैं इसकी। तो 90 डिग्री फॉर्म आइडेंटिटीज में आपको साइन और cos का रिलेशन होता है यहाँ पे, टेन और कोट का रिलेशन होता है, और कोसिकेंट एंड सीकेंट का रिलेशन इसमें होता है। तो आइए सबसे पहले इसका फॉर्मूला डिस्कस करते हैं। एक फॉर्मूला होता है हमारे पास sine 90 degree minus theta, sine 90 degree minus theta. तो आपको यहां पे मैप पे दिख रहा है साइन का रिलेशन cos के साथ है, तो इसका जो सीधा आंसर आ जाएगा वो आएगा साइन किसमें चेंज हो जाएगा, cos में। तो इसका आंसर जो आएगा वो आएगा cos थीटा। जो चीज यहां पर होगी, अगर साइन में 90 डिग्री में से कुछ माइनस हो रहा है तो सीधा साइन का रिलेशन किसके साथ आएगा, cos के साथ। तो इसका आंसर क्या होगा, cos थीटा। सेकंड में अगर मैं cos का लिख दूं यहां पे, cos 90 degree minus theta, then ये क्या आएगा, sine change into cos and cos change into sine. तो इसका, इसका जो आंसर आएगा वो आएगा साइन थीटा। ये दोनों क्वेश्चन हो गए। Sine 90 degree minus theta cos आ रहा है और cos 90 डिग्री माइनस आ रहा है साइन, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा था कि साइन का रिलेशन cos के साथ और cos का रिलेशन साइन के साथ। अब आगे टेन और कोट को लेते हैं, तो पहले आएगा tan 90 degree minus theta, tan 90 degree minus theta is equal to आएगा कॉट थीटा। और अगला इसका अगर मैं कोट से करूं, cot 90 degree minus theta is equal to tan theta. Tan का रिलेशन कॉट के साथ, कॉट का रिलेशन टेन के साथ, वाइस वर्सा, एक दूसरे के वाइस वर्सा रहेंगे ये। Tan 90 degree minus theta is equal to cos theta and cos 90 degree minus theta is equal to tan theta. ये डायग्राम, ये जो सिक्स trigonometric फंक्शन का डायग्राम है 90 डिग्री फॉर्मूलाज के लिए, आप यहाँ पे इसको बना लें ताकि आपको फॉर्मूले याद करने में बड़ी आसानी रहेगी। यहीं पे लिख रहा हूं मैं, बाकी जो कुछ बच गए हैं फिफ्थ, अब इनकी बारी आई। कॉसिकेंट अगर हमारे पास हो, cosecant, cosecant 90 degree minus theta, ये आपका रहता है सीकेंट थीटा। सिक्स, अगर मैं सीकेंट ले लूं, सीकेंट 90 डिग्री माइनस थीटा, तो ये क्या आएगा, कॉसिकेंट थीटा, कॉसिकेंट थीटा। तो ये आपके trigonometric फंक्शन में जितने भी 90 डिग्री फॉर्मूलाज हैं सारे के सारे आपके सामने मौजूद हैं। इसमें याद रखेंगे आप, दोबारा से बता रहा हूं मैं, साइन का रिलेशन cos के साथ, cos का रिलेशन साइन के साथ, टेन का रिलेशन कॉट के साथ जो इसके नीचे आएगा, एंड कॉट का रिलेशन टेन के साथ, कॉसिकेंट का रिलेशन सीकेंट, सीकेंट का रिलेशन कॉसिकेंट के साथ, आपस में वाइस वर्सा होते हैं ये। इसीलिए जब साइन में 90 डिग्री माइनस कुछ थीटा माइनस हो रहा है, डायरेक्ट cos थीटा आ रहा है, और जब cos करेंगे तो डायरेक्ट साइन आएगा, टेन करेंगे तो कोट आ रहा है और कोट करेंगे तो टेन आ रहा है। वैसे ही यहाँ पे कॉसिकेंट 90 माइनस थीटा सीकेंट आ रहा है और सीकेंट 90 माइनस थीटा कॉसिकेंट आ रहा है। ये सारे के सारे आपके 90 डिग्री फॉर्मूलाज हैं, इनका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो।
तो आइए, उम्मीद है कि आपको 90 डिग्री फॉर्मूला जो है वो समझ आए होंगे। आइए आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं। आगे हमारे पास रहने वाला है सेकंड नंबर पे reciprocal identities. Reciprocals identities, trigonometric function में रेसिप्रोकल्स आइडेंटिटीज। सबसे पहले जो इसमें <coughs> रहने वाला है वो रहेगा आपका रेसिप्रोकल्स। पहले यहां पे वही पोजीशन लिख लेते हैं, sine theta, cos theta, tan theta, cosecant theta, secant theta and cot theta. ये सारी आपको पोजीशन आपको याद रखनी है। साइन यहां, cos यहां, tan यहां, cosecant, secant and then cot last में। इसकी जो आइडेंटिटीज सॉरी पोजीशन है वो आपको यहाँ पे याद रखनी है। आगे हम करने वाले हैं रेसिप्रोकल्स आइडेंटिटीज, रेसिप्रोकल्स फॉर्मूलाज जो trigonometry में यूज होते हैं और काफी ज्यादा मात्रा में यूज होते हैं। तो आइए पहले रेसिप्रोकल आइडेंटिटीज का जो रिलेशन है, 90 डिग्रीज का रिलेशन आपने वो डायग्राम बना लेना है और ये रेसिप्रोकल आइडेंटिटीज का डायग्राम है, इसको कैसे बनाएंगे। इसमें 90 डिग्रीज की तरह साइन और cos का रिलेशन सेम है। साइन का रिलेशन cos के साथ, <coughs> नहीं नहीं सॉरी सॉरी, रेसिप्रोकल्स फॉर्मूलाज हैं ये। <coughs> रेसिप्रोकल्स मतलब किसी चीज का उल्टा। तो साइन के देखो भाई, यहां पे ध्यान रखेंगे, साइन के नीचे कॉसिकेंट है तो साइन रेसिप्रोकल में जाएगा कॉसिकेंट के, और कॉसिकेंट रेसिप्रोकल, कॉसिकेंट का साइन का जो रेसिप्रोकल है वो कॉसिकेंट है। ये जो पोजीशन है इस पोजीशन के अनुसार साइन का रेसिप्रोकल मतलब उल्टा कॉसिकेंट है और कॉसिकेंट का रेसिप्रोकल साइन है। वैसे ही सिंपल यहाँ पे cos के नीचे सीकेंट है, मतलब cos का जो रेसिप्रोकल था वो सीकेंट होगा और सीकेंट का जो रेसिप्रोकल उल्टा होगा वो कॉसिकेंट होगा। और टेन का, टेन का रेसिप्रोकल कोट होगा और कोट का रेसिप्रोकल यहाँ पे टेन होगा। मतलब जो ये trigonometric फंक्शन की जो पोजीशन मैंने आपको बताई है, आपने इसका डिनोमिनेटर याद रखना है। डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर का इसमें रिलेशन होता है, आपने सिर्फ यही याद रखना है। तो रेसिप्रोकल आइडेंटिटी शुरू करते हैं। क्वेश्चन आइडेंटिटी में लग जाएगा आपको पता। पहली आइडेंटिटी रहेगी sine theta. Sine theta is equal to reciprocal. Sine theta किसका रेसिप्रोकल है? कॉसिकेंट। साइन के नीचे कॉसिकेंट है तो sine theta is equal to, ये फॉर्मूला होता है sine theta is equal to one upon cosecant theta. पहला फॉर्मूला है आपका sine theta is equal to one upon cosecant theta. अगला अगला आपका रहेगा, वैसे ही अगर कॉसिकेंट लिखूं मैं, cosecant theta is equal to, ये रहेगा आपका one upon sine theta. Cosecant theta is equal to one upon sine theta. वैसे ही थर्ड नंबर पे यहां से शुरू करते हैं, cos के नीचे से cos शुरू करते हैं। कॉसिकेंट cos थीटा किसके बराबर होगा? Cos theta is equal to, cos theta is equal to, cos के नीचे सीकेंट है तो यहां पे आएगा one upon secant theta, one upon secant theta. वैसे ही अगर मैं सीकेंट थीटा लिखूं, फोर्थ फॉर्मूला आएगा, ये सब के सब फॉर्मूले हैं। वैसे ही अगर मैं सीकेंट थीटा लिखूं तो सीकेंट के ऊपर कौन है? cos है, तो ये यहां पे आएगा वन अपॉन cos थीटा। वैसे ही नेक्स्ट फॉर्मूले की बात करूं, यहां पे tan थीटा। अब भाई tan थीटा किसके बराबर होगा? Tan theta is equal to, tan के नीचे क्या है? कॉट है, तो tan theta is equal to one upon cot theta. वैसे ही अगर हम कॉट की बात करें तो cot theta is equal to, cot के ऊपर tan है तो ये आएगा वन अपॉन tan थीटा। इसलिए मैंने आपको बोला था ये जो trigonometric फंक्शन का जो पोजीशन है आपको याद हो तो सारे के सारे फॉर्मूले याद करने में आपको आसानी रहने वाली है और रहेगी। तो <clears throat> रेसिप्रोकल फॉर्मूले में साइन के नीचे कॉसिकेंट, तो साइन साइन जाएगा वन बाय कॉसिकेंट में और कॉसिकेंट जाएगा वन बाय साइन में। वैसे ही cos जाएगा वन बाय सीकेंट में, सीकेंट जाएगा वन बाय cos में, टेन वन बाय कॉट में, कॉट वन बाय टेन में। तो ये आपके सारे के सारे फॉर्मूले रेसिप्रोकल के फॉर्मूले लिखवा दिए मैंने आपको। साइन थीटा, साइन के नीचे cos होता है तो कोसिकेंट होता है, तो इसलिए one by cosecant theta. Cosecant theta, cosecant के ऊपर साइन होता है तो कोसिकेंट चला जाएगा वन बाय साइन में। ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, जो ये आपको इस पोजीशन में आपको ऊपर नीचे दिख रहे हैं, इसी में ही रेसिप्रोकल बदला जाता है। cos थीटा, cos होगा वन बाय सीकेंट, क्यों? क्योंकि cos के नीचे सीकेंट है। और सीकेंट की बात करें तो सीकेंट क्या होगा? वन अपॉन cos थीटा। वैसे ही टेन, टेन के नीचे कोट है तो tan is equal to one by cot, and cot के ऊपर टेन है तो cot is equal to one by tan. तो ये थे आपके रेसिप्रोकल्स फॉर्मूलाज। बाकी जो फॉर्मूलाज हैं हम आप, आप, आपकी जो अगली वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं।
मिलते हैं आपसे trigonometric के ही आ, कुछ trigonometry के ही फॉर्मूले लेकर अगली वीडियो में मिलते हैं। तो तब तक के लिए धन्यवाद।